नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आज के क्लास में। दोस्तों आज के क्लास में हम लोग टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं coral reefs के बारे में। नाउ coral reefs में डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं coral से रिलेटेड, that corals actually में होता क्या है। जब भी नाम आप सुनते हैं coral, एक बेसिकली coral जो है तो है ना, ये इस टाइप के कुछ ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो क्या बने हुए रहते हैं coral पॉलिप्स से। अब coral पॉलिप्स क्या होता है दोस्तों? coral पॉलिप्स जो होता है ये शैलो वाटर ऑर्गेनिज्म होता है। शैलो वाटर बोले तो अगर सोचो यह आपका ओशन का लेयर हुआ, राइट, तो ये जो आपको कोरल्स मिलेंगे ना, ये ओशन के लेयर के थोड़े नीचे ही मिलेंगे, ज्यादा नीचे नहीं मिलते हैं, ठीक है। मतलब इनका अपर वाला लेयर ऐसे ये नीचे होते हैं, बट इनका जो कनेक्शन होता है ना ये एकदम शैलो लेवल तक ही होता है। मतलब लाइक इसके ऊपर सिर्फ थोड़ा ही वाटर का आपका जाके you know level देखने को मिलेगा, उसके बाद सीधा you know sun rays, जिससे सन रेज जो है प्रॉपरली गिर सके, जिससे ये प्रॉपर तरीके से थ्राइव कर सके। और ध्यान दीजिएगा, जब भी आप कोरल्स देखिएगा तो ये इस टाइप से कॉलोनीज में रहते हैं, है ना। तो ये जो coral पॉलिप्स है they always live in colonies, और ये अपने इर्द गिर्द एक बहुत हार्ड शेल बना लेते हैं, कैल्शियस शेल। अब आपको सवाल होता है दैट ये कैल्शियस शेल बनाते कहाँ है भाई, कहाँ से कैल्शियम सॉल्ट इसको मिलता है? देखो सी वाटर में ही काफी ज्यादा कैल्शियम सॉल्ट मिला हुआ रहता है, राइट, उसी से ये अपने ये शेल्स बनाते हैं। रही बात, ये पूरा ओशन एरिया, पूरा जो हमारा दुनिया है उसके ओशन एरिया का कितना एरिया कवर करती है, तो मात्र मात्र 0.1% एरिया ही कवर करती है। बट स्टिल जितने भी ओशन में ऑर्गेनिजम्स होते हैं ना, उन सारे ऑर्गेनिजम्स के 25% मरीन क्रिएचर्स, अराउंड 25% की जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, बहुत सारे फिशेस होते हैं जो कि आपको इस रीजन में ही मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, मतलब आप सोचिए दैट जैसे हम लोग नॉर्मल बोलते हैं ना that rain forest land के ऊपर बोलते हैं ना that Amazon rain forest, जहां पर काफी ज्यादा आपका स्पीशीज मिलता है, तो ये जो है ना ओशन का रेन फॉरेस्ट इसको कहा जाता है, ठीक है। तो यह एक सबमरीन फीचर है जो क्या, जैसे कि मैंने पहले ही बोला दिया दैट एक लाइम सीक्रेटिंग ऑर्गेनिजम्स होता है जिसको कहते हैं coral पॉलिप्स, उसके एक्यूमुलेशन से बना हुआ रहता है ना। सवाल होता है ये आपको किस किस रीजन में सबसे ज्यादा देखने को मिलेगा, तो दोस्तों ट्रॉपिकल जो रीजन है ना, जो क्या 25 डिग्री नॉर्थ से 25 डिग्री साउथ के रीजन के बीच वाला रीजन, ठीक है, वहां पर आपको ये मैक्सिमम जो अमाउंट में है ये coral reefs देखने को मिलेगा, ठीक है। और coral reefs जो है एक शेल के ऊपर दूसरे शेल का ऐसा फॉर्मेशन होता रहता है, राइट, राइट, ठीक है। और ये देखो, ये जैसे आपको पिक्चर दिख रहा है ना, ये आपका ओशन का लेवल हुआ, ठीक है। अब ये जो coral पॉलिप्स है ना, ये देख रहे हो एकदम लेवल के एकदम नीचे तक आ जाते हैं, है ना, मतलब up to the sea level या फिर सी लेवल से कुछ थोड़ा बिलो ही रहा जाता है यहाँ पर, ठीक है। इसीलिए इसको, जैसे कि मैंने बोला था यहाँ पे क्योंकि बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स भी मिलते हैं, इसलिए इसको rain forest of the ocean भी कहा जाता है। बट कभी भी अगर एक्सट्रीम सिचुएशन आ जाए ना, तब जो है coral मर भी जाता है, जिसको कहते हैं coral bleaching. ना ये सब ऑलरेडी हम लोगों ने पहले ही पढ़ा दिया है, बट सवाल होता है दैट मैं आज ये क्लास में आपको क्यों पढ़ा रहा हूँ भाई, क्योंकि देखो रिसेंट एक बहुत बड़ा न्यूज आया था दैट यूनिवर्सिटी ऑफ हांगकांग के जो मरीन साइंटिस्ट है ना, उन्होंने थ्री डी प्रिंटिंग का इस्तेमाल करके, ध्यान दीजिएगा, थ्री डी प्रिंटिंग का इस्तेमाल करके आर्टिफिशियल रीफ्स बनाने की कोशिश की हा, होई हा वैन मरीन पार्क में, जो कि हांगकांग के बाजू में है। चलो मैं दिखाता हूं, don't worry about it, but ध्यान दीजिएगा ये जो है ना थ्री डी प्रिंटिंग, मतलब सोचिए अगर जैसे मैंने बोला दैट अभी ज़्यादा अगर स्ट्रेस फील हो कोरल्स को तो कोरल्स मर जाती है, और वो स्ट्रेस अलग अलग रीजंस के कारण होता है। कभी कभी आपका जाके coral bleaching हो जाता है, आपका जाके you know climate change के कारण, जो कि काफ़ी ज़्यादा फिनोमिना है, मतलब काफ़ी ज़्यादा बेसिक फिनोमिना है। बहुत समय क्या होता है ना, बहुत ज़्यादा साइक्लोन्स भी, बहुत तगड़े तरीके से साइक्लोन आ जाता है। अब साइक्लोन अगर आता है तो क्या होता है दैट वहाँ उस रीजन जहाँ पे कोरल्स रहता है ना, तो वहाँ पे सेडिमेंट्स ले जाता है। अब आपको पता है दैट सेडिमेंट्स जो है काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है, दैट अगर सेडिमेंट्स डायरेक्टली इन coral पॉलिप्स के भीतर घुस गया ना, ये जो ये देख रहे हो, ये देख रहे हो, इनके एकदम छेद छेद होता है, ठीक है। अब सोचो यहां पर साइक्लोन आ गया, ठीक है, तो साइक्लोन अगर आएगा तो बहुत सारे सेडिमेंट्स लाएगा, सेडिमेंट जो है इनके coral पॉलिप्स के जो ये जो छिद्र है ना, इन छिद्रों में घुस जाता है, ठीक है। अब इसको ब्लॉक अगर कर देगा तो इसको खाना पीना कहां से घुसेगा भाई प्रॉपर तरीके से, समझ रहे हो। तो ये सब बेसिक वेरियस वेरियस रीजंस है आपका जाके coral पॉलिप्स के, वैसे भी आपको पता होना चाहिए ये सब चीजें, ठीक है। अच्छा, जैसे कि मैंने बोला दैट ये जो है ना हांगकांग के यूनिवर्सिटी के मरीन साइंटिस्ट लोगों ने यह थ्री डी प्रिंटिंग का इस्तेमाल करके coral पॉलिप्स को जो यहाँ पर, जो क्या पहले ऐसा माना जा रहा था दैट बहुत ज़्यादा घट रहे हैं इस रीजन में, होई हैन वैन मरीन पार्क में, उसको फिर से रिवाइव करने की कोशिश की। तो चलो एक एक चीज़ तो डिस्कस करते हैं। सबसे पहले तो देख लेते हैं ये होए हा वैन मरीन पार्क कहाँ है। तो ये देखो, ये है हमारा, अगर वर्ल्ड मैप पे देखोगे ये है आपका जगह चाइना, राइट। चाइना ये रीजन है हांगकांग, इस हांगकांग के इस रीजन में आपका होए हैन मरीन पार्क है। चलो इसको और भी ज्यादा थ्री डी डायग्राम में देखते हैं। ऑलराइट, सो ये है हमारा ग्लोब अर्थ, राइट। अगर अर्थ में देखो ये है हमारा इंडिया, और भी अगर इसको जूम इन करें तो इंडिया के राइट हैंड साइड में आपका जाता है चाइना, राइट। चाइना के इस प्रांत में हमें पता है हांगकांग है, जहां पर चाइना ने रिसेंटली, आपको पता हुआ होगा अगर आप न्यूज़ देखते हो तो चाइना ने यहाँ की ऑटोनॉमी को बिल्कुल हटा दी है और यहाँ से डेमोक्रेसी का नाम और पता सब कुछ हट गया। एनीवेज वो तो रहा पॉलिटिकल मैटर, बट और भी अगर इस रीजन को जूम इन करते हैं तो हमें ये रीजन मिलता है जहाँ जिसको कहते हैं होए हा वॉन मरीन नेशनल पार्क, राइट। अब ये रीजन देखो, इस रीजन के बारे में बोला गया है, ठीक है, इसी रीजन के बारे में हम लोग बात कर रहे थे जहां पर आर्टिफिशियल तरीके से, थ्री डी तरीके से बेसिकली इंश्योर किया जा रहा है दैट मरीन को फिर से रिवाइव किया जा सके।
अच्छा, अब ये अगर होए है मरीन, वैन मरीन पार्क के बारे में अगर बात करें तो ये 2.6 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ मरीन पार्क है, जो एक लोकल बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट भी है। दैट इज, ये ऐसा रीजन है दोस्तों जहाँ पे 60 स्पीशीज ऑफ coral से भी बहुत ज़्यादा स्पीशीज मिलता है। इनफैक्ट कहा जा रहा था दैट 2018 को जो है ना एक सुपर टाइफून आया था। टाइफून क्या है, कुछ नहीं है, वही साइक्लोन ही है। अलग अलग रीजन्स में साइक्लोन्स का नाम अलग अलग होता है। अच्छा चलिए यही आपसे एक क्वेश्चन पूछ लेता हूँ, आप नीचे कमेंट सेक्शन में सब लोग लिखिएगा दैट अलग दुनिया के अलग अलग रीजन्स में किन किन रीजन्स में साइक्लोन्स का अलग अलग नाम है और उनको क्या क्या कहा जाता है। जैसे ऑस्ट्रेलिया में उसको अलग नाम दिया जाता है, चाइना जापान रीजन में अलग नाम दिया जाता है, इंडिया में तो खैर साइक्लोन दिया जाता है, यूएसए के रीजन्स में अलग नाम दिया जाता है। तो उन हर एक नाम आप नीचे में डिस्क्रिप्शन सेशंस में लिखिएगा, ठीक है। तो 2018 को जो ये साइक्लोन, सुपर साइक्लोन जो यहाँ पर आया था, उसके कारण बहुत सारा अराउंड कहा जा रहा है 80% से भी ज़्यादा कोरल्स जो है वो बर्बाद हो गए और सिर्फ कुछ ही स्पीशीज सर्वाइव कर रहे हैं। बट अभी इनके सर्वाइवल को जो है ये चाहते हैं और भी बढ़ाना, इसीलिए ये जो है ना एक थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी के माध्यम से इको फ्रेंडली टाइल्स का निर्माण किया है। अब ये इको फ्रेंडली टाइल्स ऐसा है ना जो कि अब कोरल्स के ब्रेन जो है ना उसको मिमिक करता है। एक्चुअली में देखो यहाँ पे क्या होगा दैट ये सब, ये देख रहे हो, ये सब रीजन्स में, ये सब रीजन्स में कुछ कुछ कोरल्स रख दिए जाएंगे, है ना। और वो कोरल्स जो है धीरे धीरे, आपको तो पता है कोरल्स को अगर एक प्लेटफॉर्म मिल गया तो इस प्लेटफॉर्म के ऊपर वो धीरे धीरे बढ़ते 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 ऊपर चला जाएगा, आपको पता है ना ये सब। तो ये इसी चीज को बेसिकली यहाँ के साइंटिस्ट, हांगकांग के साइंटिस्ट टेस्ट करना चाह रहे हैं। नाउ आपके सवाल दिमाग में एक सवाल जरूर हो रहा होगा दैट भैया ये ये प्लेटफॉर्म क्यों दिया भाई, ये भी तो प्लेटफॉर्म ही ना हुआ, ये भी तो एक प्लेटफॉर्म ही हुआ मिट्टी वाला जो है नीचे में ओशन बेड, यहाँ पे क्यों नहीं रख दिया। अब आप देखिए ओशन बेड में क्या है, सेडिमेंट्स है बहुत ज़्यादा, है ना। अब इन ये सेडिमेंट्स अगर इन, अभी तो ये इनिशियल स्टेज ही है भाई, यहीं पर अगर coral पॉलिप्स के भीतर अगर ये सेडिमेंट घुस गया तब तो यहीं पर तो ये मर जाएंगे, यहीं पर तो इन, इन coral का ब्लीचिंग हो जाएगा, यहीं से तो ये जू ज़ैंथले नाम का जो एल्गी होता है ना जो coral पॉलिप्स में मिलता है वो ऑटोमेटिकली एविक्ट हो जाएगा। समझ रहे हो बात। अब आप बोलिएगा सर नॉर्मल कंडीशंस में तो ये बनता है भाई, नॉर्मल कंडीशंस में तो ओशन फ्लोर में ही बनता है। अरे भाई नॉर्मल कंडीशन में बनता है ना, वो नेचुरली बनता है वो अलग है, यहाँ पे तो आर्टिफिशियल चीजें कर रहे हैं ना। जब हमें पता है आर्टिफिशियली that भैया अगर बाई चांस अगर कुछ सेडिमेंट्स घुस गया तो it has a huge probability that वो coral पॉलिप जो है वो डेड हो सकता है, तो वो हम लोग गलती करेंगे ही क्यों भैया, है ना। तो ये इसीलिए इसीलिए ये प्लेटफॉर्म्स यहाँ पर दिया जा रहा है, जिससे धीरे-धीरे इनके ऊपर coral पॉलिप्स बढ़ते रहे बढ़ते रहे बढ़ते रहे, और जब बढ़ेगा तो फिर तो बाद में यार कोई देखा ही जाएगा। अब सवाल होता है इसको इको फ्रेंडली टाइल्स क्यों बोला जा रहा है, क्योंकि देखो समय के साथ साथ क्या होगा ना, जब coral का बहुत ज़्यादा ये वॉल्यूम बढ़ जाएगा तो धीरे धीरे जो है ये टाइल्स जो है ना ये टेराकोटा है बेसिकली, जो क्या अल्टीमेटली पानी में मिलकर गल जाएगा, खत्म हो जाएगा, है ना, इसलिए इसको इको फ्रेंडली टाइल्स बोला गया है। कोई यहाँ पर शक, अगर यहाँ पे कोई भी शक है तो आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में कुछ भी आराम से डायरेक्टली पूछ सकते हैं, राइट।
अच्छा, अब आ जाता है दैट इस, अ, आर्टिकल में क्या-क्या ऐसा चीजें लिखा हुआ था जो क्या आपके नॉलेज पर्सपेक्टिव में इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो दोस्तों हमें पता है दैट ये coral पॉलिप्स जो है क्लाइमेट चेंज के द्वारा बहुत ही ज़्यादा नेगेटिवली इंपैक्ट होते हैं। 25% ऑफ द मरीन लाइफ जो है वो इसी रीजन्स में रहता है, ये तो हम लोगों ने खैर पहले ही बोल दिया। और अराउंड दुनिया भर में पता है 50 मिलियन से भी ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो क्या coral के ऊपर ही निर्भर करते हैं उनके फूडिंग लाइवलीहुड के लिए। क्यों? क्योंकि देखो coral जहाँ पे मिलेगा ना वहीं पर आपका ज़्यादातर देखने को मिलेगा। पा-, जो मछलियों के शॉल्स है ना, जहाँ पे मछली बहुत ज़्यादा मिलता है वो वहाँ पर ही आपको देखने को मिलेंगे। आपको पता है that corals are a very good source of tourism as well, ठीक है। यही नहीं, अगर आपको बाई चांस पूछ लेते हैं दैट बताओ भैया कोरल्स का ग्रोथ जो है वो किन किन कंडीशंस में होता है, तो ये तो आपको पता ही है, यूजुअली ट्रॉपिकल ओशंस में coral होता है। ये देखो हम लोगों ने पहले ही पढ़ा हुआ है दैट ट्रॉपिकल ओशंस में coral होता है, जहां पर मीन एनुअल टेम्परेचर जो उस रीजन में है अराउंड 20 से 21 डिग्री सेंटीग्रेड चाहिए। ये coral ज्यादा ठंडी रीजन में भी नहीं हो सकता है, ज्यादा गर्मी वाले रीजन में भी ये coral सर्वाइव नहीं कर सकता है। अदरवाइज क्या होता है दैट कोरल्स में स्ट्रेस आ जाता है, जिसके कारण कोरल्स की ब्लीचिंग हो जाती है, ठीक है। ये ज्यादा डीपर वाटर में भी सर्वाइव नहीं कर सकता, मैक्सिमम 50 से 60 मीटर तक के वाटर में ही हमें ज्यादातर मिलता है। ये usually clean and sediment free water में हमें मिलेगा, राइट। फ्रेश वाटर भी बहुत ज्यादा हैम्पर करता है coral पॉलिप्स के ग्रोथ में, इसीलिए अगर इंडियन पेनिनसुला भी अगर देख लीजिएगा, जहां पे गंगा निकलती है ना उस रीजन में देख लीजिए, जहां से गोदावरी, कृष्णा, कावेरी निकलती है उस रीजन में देख लीजिएगा, आपको coral reef नहीं मिलेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि वहां से तो फ्रेश रिवर आ रहे हैं ना, अब फ्रेश वाटर में तो ज्यादा नमकीन भावना नहीं रहता है ना, तो इसीलिए यूजुअली ऐसा होता है, ठीक है। और आपको पता भी ये भी होना चाहिए दैट ओशन सैलिनिटी एक आइडियल ओशन सैलिनिटी होना चाहिए तो ही, और इस रीजन में ओशन सैलिनिटी जो है बहुत ज्यादा घट जाता है, जहां से फ्रेश वाटर जो है आपका जाके, अ, मेन सागर में मिलता है वहां पर, ठीक है। इनफैक्ट कितना ओशन सैलिनिटी चाहिए अगर कोई पूछ ले तो याद रखिएगा 27 पार्ट्स पर थाउजेंड से लेकर 30 पार्ट्स पर थाउजेंड, है ना। ये पार्ट्स पर थाउजेंड का बेसिकली ये साइन हुआ भैया, ये सब सब कुछ हम लोगों ने ऑलरेडी कोरल्स के उसमें प्रॉपर तरीके से डिस्कशन किया हुआ है, ठीक है। ज्यादा अगर कभी ओशन करंट या फिर ओशन वेव आ जाए तो दोज आर क्वाइट फेवरेबल, क्योंकि ओशन करंट्स और ओशन वेव्स जो है वो नेचुरली आते हैं और नेचुरली अपने साथ कुछ कुछ ऐसे सेडिमेंट्स लाते हैं जो क्या उनके लिए न्यूट्रिएंट का काम करते हैं, समझ रहे हो बात। तो इसीलिए ये उसी रीजन्स में हमें देखने को मिलते हैं, राइट। बट बहुत सारे ऐसे भी, अ, कंडीशंस होते हैं जो क्या अनफेवरेबल होते हैं दोस्तों कोरल्स के ग्रोथ के लिए। बताइए तो वो कौन-कौन सा कंडीशंस है। ओ सोचो कोई रीजन में coral का, अ, कोरल रॉक्स का माइनिंग होता है, है ना, हम ही लोग इंसान लोग ही करते हैं, हमको तो भैया कोरल रॉक्स को लेकर जाकर म्यूजियम में रखना है, है ना, जिससे हम लोगों से पैसा कमा सके, है ना। तो हमारे गलती के कारण जो है वो कोरल्स धीरे-धीरे बर्बाद हो रहे हैं। बहुत समय आप देखिएगा अर्बन सीवेज या फिर अर्बन वेस्टेज डायरेक्टली आपका डंप कर दिया जाता है पानी के ऊपर, है ना। आपको तो पता नहीं है ना, थोड़े थोड़े देर में ही, थोड़े दूर में ही आपका जाके coral reefs का है भंडार, है ना। तो अब ग्लोबल वार्मिंग, अल नीनो, ये सब तो खैर दे ही सकते हैं ना। बहुत समय जो रेयर स्पीशीज आ जाता है, इन्वेसिव स्पीशीज आ जाता है, तो ये सब तो खैर दिया ही जा सकता है, ठीक है। बहुत सारे ऐसे रीजंस है बेसिकली, ठीक है। और अगर टाइप्स ऑफ coral reefs पूछे तो इसमें कोई शक है? Fringing reef, barrier reef, atolls, उसके बारे में एक्स्ट्रा हम लोगों ने ऑलरेडी क्लास लिया हुआ है, ठीक है। और कोरल्स का जो ओरिजिन के जो थ्योरीज होते हैं, तीन अलग-अलग थ्योरी मैंने अलग-अलग क्लासेस में समझाया हुआ है। एक है subsistence theory, standstill theory, glacial control theory. अगर वो आपने नहीं देखा तो सिंपली सबसिस्टेंस थ्योरी और मेरा यूट्यूब चैनल का नाम दे दीजिए UPSC 360, ऑटोमेटिकली आपको आ जाएगा। वैसे ही standstill theory, UPSC 360, glacial control theory अब बहुत अच्छे से समझाया हुआ भाई मेरे, है ना, उसमें आपको कोई बिल्कुल शक लेने की जरूरत है ही नहीं, ठीक है, प्रॉपर तरीके से। एनीवेज आ जाते हैं अब दैट इस आर्टिकल में जो था एक प्रॉपर टर्म्स भी दिया हुआ था और मैं मुझे लग रहा है दैट इसको और भी तरीके से आपको अच्छे से समझाऊं, क्योंकि इसके रिलेटेड आपने ऑलरेडी पहले भी जो है एक रिपोर्ट भी पढ़ा था। चलो डिस्कस करते हैं, चलिए आपको पूछता हूँ, बताइए कौन सा रिपोर्ट है। एनीवेज पहले देख लेते हैं, रिसर्चर्स ने जो है रिसेंटली ये भी एस्टिमेट किया that around 75% ऑफ द प्लानेट का जो coral reefs है ना दोस्तों, वो थ्रेटन हो रहा है बाय हैबिटेट लॉस या तो क्लाइमेट चेंज या फिर डिफरेंट ह्यूमन कॉज डिस्टर्बेंसेस, जैसे कि हम लोगों ने बोला ना दैट coral का माइनिंग करते हैं अपन, ठीक है, so that is also these human region वाला डिस्टर्बेंसेस ही है, ठीक है। अब इसी के रिलेटेड एक रिपोर्ट है जिसको कहते हैं clive wilkinson report, उसको भी मैंने प्रॉपर अलग तरह क्लास में लिया हुआ है, मतलब सब कुछ कवर किया हुआ है, बट आप लोगों ने जिन जिन्होंने पढ़ा है उन लोगों ने समझ में आ गया होगा। एनीवेज clive wilkinson report की अगर बात करें तो दोस्तों ये पहली रिपोर्ट है जो कि 1998 में क्लाइव विल्किंसन भाई साहब नाम का एक कोई इंसान था, ठीक है, उनके द्वारा एडिट किया गया था और इसको छापा गया था global coral reef monitoring network नाम का एक बेसिकली जर्नल उसमें, ठीक है, जिसमें बहुत सारे ऑब्जर्वेशंस किए गए थे, जिसमें बोला गया था दैट ये ऐसा coral जो है दुनिया का एक ऐसा आ, मतलब आपका जाके इकोसिस्टम है, coral भी तो इकोसिस्टम ही ना हुआ जी, जिनके ऊपर ग्लोबल वार्मिंग या फिर ओशन एसिडिफिकेशन का बहुत एक रेयर क्लियर सा इंपैक्ट हमें दिख रहा है, राइट, है ना। और भी बहुत सारे दिए गए थे दैट बोला गया था 2050 तक जो है ऑलमोस्ट कोरल्स जो है वो डाई आउट हो सकते हैं अगर इनको प्रॉपर तरीके से कंजर्व नहीं किया गया तो। इंडियन ओशन में सबसे ज़्यादा ओशन जो है नेगेटिवली इंपैक्ट हुआ है, अराउंड 70 से भी ज़्यादा परसेंट मोर्टेलिटी जो है आपका अंडमान एंड निकोबार, मालदीव, लक्षद्वीप और केनिया जैसे रीजन्स में जो कोस्ट के कोस्टल रीजन्स में जो कोरल्स है ना वहां पर हुआ है, राइट। तो उसके बाद रीसेंट पीरियड में क्योंकि अल नीनो काफ़ी ज़्यादा रिकरेंट हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग की एक्सटेंट बढ़ते जा रही है, बढ़ते जा रही है, बढ़ते जा रही है, इसीलिए coral bleaching भी बढ़ते जा रहा है। इसमें हम लोगों ने coral ट्रायंगल का भी कॉन्सेप्ट दिया था, याद करो, इंडोनेशिया, मलेशिया और पापुआ न्यू गिनी, राइट, ये तीनों रीजन्स में जो है coral ट्रायंगल्स का है, राइट। उसके बाद करी और भी ये सब ऐसे ही कुछ कुछ ऐसे पॉइंट्स थे जो कि हम लोगों ने प्रॉपर तरीके से डिस्कस किया था दैट कैरिबियन रीजन में जो है रीफ, coral reef का क्यों डिस्ट्रक्शन हो रहा था, क्योंकि वहां पर बहुत ज़्यादा ओवर फिशिंग हो रही थी एक फिश की जिसका नाम था पैरट फिश, ठीक है। तो ये सब छोटे मोटे चीज़ें जो आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आना चाहिए, ठीक है। एनीवेज विद दिस गाइस आज का क्लास जो है यहाँ पर समाप्त करता हूँ और मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट क्लास में। टिल then bye bye. दोस्तों geography optional में Hindi as well as English दोनों में हम लोगों ने ऑलरेडी स्मार्ट क्लासेस लॉन्च कर दी है और अगर आपको इसका सब्सक्रिप्शन लेना है तो दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन सेशन में ऑलरेडी आपको, अ, गूगल प्ले स्टोर का लिंक मिल जाएगा, जहां पर आप जाके स्मार्ट रैंकर्स ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और उसका सब्सक्रिप्शन भी अटेन कर सकते हैं, राइट। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय बाय, टेक केयर। और बताइए दैट ये क्लास आपको कैसा लगा, क्या आपको इसी टाइप के क्लासेस चाहिए क्या नहीं, राइट। Bye bye.